अफगानिस्तान के काबुल में एक बाफिर से बड़ा हमला हुआ है छे लोगों के मारे जाने की भी खबर सामने आई है इस पहबले में तो वहीं कई अन्य घायल भी हुए हैं तो ये बड़ी और एहम जानकारी सामने आ रही है अफगानिस्तान के काबुल से तो वहीं हमले मे साथ लोग घायल हुए हैं तो वहीं छे लोगों की जान गई है आतंकी संगठन ISI के हाथ होने की आशंका बताई जा रही है तो यह बड़ी और रहम जानकारी अफगानिस्तान से सामने आई हुई है जहां पर बारूदी खेल जो है वो रुकने का नाम नहीं ले रहा है हमले मे में छे लोगों की मौत हुई है तो वहीं सात लोगों की घायल होने की सूचना भी सामने आ रही है तो अफगानिस्तान से बड़ी जानकारी सामने आई है जहां पर काबुल में एगवाफ फिर से आतंकी संगठन IS के हाथ होने की आशंका बताई गई है इस हमले में और इसी क को लेकर काबुल में फिलाल जर्ग का माहौल पैदा हो गया है आपको उता देंगी जब से अफगानिस्तान पर तालिबान का कब्जा हुआ है तब से खूनी खेल और बादूर्दी खेल जो है वो रुकने का नाम नहीं ले रहा है तो यह बड़ी और अहम जानकारी सामने आ रही जहां पर आपको उता देंगी अफगानिस्तान के काबुल में एक बाद फिर से हमला हुआ है साल के 365 दिन 24 गंते और सातों हर हालात वाक्यात की हर ख़बर की हर दस्तक को देखने के लिए एनवी न्यूज के यूट्यूब चैनल को करें सब्सक्राइब और फेस्बुक पेज को करें फॉलोग उठाइए रेमोर और जुड़िये एनवी न्यूज के साथ टाटासकाय चैनल नंबर 1927 और एर्टेल चैनल नंबर 356 पर अब एनवी न्यूज जियोटी मोबी अप एर्टेल एक्स्ट्रीम ओटी इंस्टाग्राम ट्विटर गूगल प्ले और एप स्टोर पर भी अवेलेबल है ANB News, आपकी बुलन दावाज, आपकी बाद